वो दोनों सुबह के निकले कुछ देर पहले ही उस गांव में पहुंचे थे जहां उनकी रिहाइश का इंतज़ाम सब कुछ पहले ही हो चुका था। बस अब उन्हें प्लानिंग के तहत चलना था। उनको जो छोटी सी झोंपड़ी नुमा घर किराए पर मिला था वो हवेली से ज़्यादा दूर नहीं था। वो कोई बहुत बड़ा गांव नहीं था, इसलिए वहाँ जैसे ही उन्होंने कदम रखा वहाँ के रिहायशी लोग उन्हें अजीब नज़रों से देखने लगे। वो शायद वहाँ चलते उस खुफिया कारोबार की वजह से था या फिर वो लोग ही अजीब थे। murslin ने भूरे रंग की कमीज़ शलवार ज़ेब तन कर रखी थी जिसमें वो इंतहाई जाज़िब और वजाहत का शिकार लग रहा था। साथ ही natasha ने पिंक कलर की शर्ट ट्राउज़र पहनी थी और गले में हम रंग दुपट्टा लटकाए murslin के हमरा चलती इंतहाई खूबसूरत लग रही थी। ये सब हमें ऐसे क्यों देख रहे हैं आइस बियर?
उन्होंने खलाई मखलूक पहली बार देखी है ना, इसलिए।
उसके उल्टे जवाब पर natasha ने उसे दब कर देखा। वो दोनों चलते मज़ीद आगे आए तो एक खातून ने उनका रास्ता रोक लिया। यहाँ पहले तो तुम्हें कभी नहीं देखा बेटी, उन्होंने इंतहाई प्यार से सवाल किया। जी अम्मा जी, हमारी अभी शादी हुई है, हम पास के गांव से यहाँ आए हैं।
शादी के मुतालिक तो उन्होंने पूछा नहीं, बहुत ही फास्ट हो तुम।
murslin उससे कान में घुसे तब कर बोला तो natasha उससे कोनी मारती आगे आई। अरे क्या कहता है तुम्हारा खसम बेटी? उन्होंने आंखें खोल किए पूछा। कुछ नहीं कह रहा अम्मा जी, इसका दिमाग ख़राब है, कुछ भी बोलता रहता है। natasha हिसाब बराबर करती मुस्कुराई। अच्छा, अल्लाह तुम्हें सब्र देगा बेटी, किसी पागल के साथ ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल होता है। वो अफसुर्दा सी हुई।
व्हाट?
उस खातून के जुमले पर murslin को 440 वोट का झटका तीन बार लगा। natasha से अपनी हंसी कंट्रोल करना मुश्किल हो रहा था।
मैं कोई पागल वागल नहीं हूँ अम्मा जी, ये जिसे आप बेटी का खिताब दे रही हैं ये डाइन।
murslin ने natasha के बाजू दबोचे आगे किया।
ये जब से मेरी ज़िंदगी में आई है मुझे पागल कर दिया है।
हाँ, अब मैं इतनी खूबसूरत हूँ कि ये मेरा हुस्न देखकर पागल ही हो गए हैं, तो इसमें मेरा क्या कसूर है भला प्यारी अम्मा जी। आंखें पटपटाती वो मासूमियत के तमाम रिकॉर्ड तोड़ती murslin रमीज़ शाह को घूम कर गई थी। अल्लाह अल्लाह, तुम दोनों तो बच्चों जैसे लड़ते हो, वहाँ मौजूद एक खातून हंसते हुए बोली तो murslin उससे खुदा रुख फेर गया। बाकी का तमाम काम प्लानिंग के तहत हो चुका था। उन्हें घर भी किराए पर मिल गया था। वहाँ के कुछ लोग बहुत अजीब थे जो उन्हें देखते राह बदल लेते थे और कुछ लोग उस अम्मा जी जैसे थे जो जान ना पहचान के बगैर इंटरव्यू शुरू कर देते थे। खैर, यूं ही नोक झोंक में वो आधे घंटे से ज़्यादा गांव घूम फिर कर तसल्ली कर चुके थे, जिसमें उनकी मुलाकात अहमर उर्फ अहमद और सादिक उर्फ आसिम से हुई थी। एक दूसरे का हाल अहवाल लेते उन्होंने फ़ौरन राह बदल ली थी।
हाँ तो जानी, क्या बना फिर? माने भाभी के अब्बा या नहीं? कहाँ यार, बिलाल उनकी टिपिकल सोच जाती ही नहीं, कहते हैं खानदान से बाहर शादी नहीं करेंगे।
अरसल संजीदगी से कहता उन्हें भी परेशान कर गया।
तो सिंपल काम करो ना, अगर भाभी राज़ी है तो निकाह पढ़वा लो। हाँ, और निकाह Yahya मीर से पढ़वाना, कभी एक्सपायर नहीं होगा।
बिलाल के जुमले पर उन नाचार हंस दिए।
रोशानी राज़ी है, मगर वो अपने पेरेंट्स के खिलाफ जाकर शादी नहीं करना चाहती।
उसके लहजे में भी उदासी की रौनक थी और वो तीनों वाकई में परेशान हुए थे।
यार तू कहता है तो हम तेरे होने वाले ससुर जी के पास चलते हैं, उन्हें मनाने की कोशिश करते हैं।
Yahya ने मज़ीद कहा,
इसे वहाँ कभी ना लेकर जाना, वहाँ भी फड्डा करके आ गया तो।
शैसी ने फ़ौरन कहा तो बिलाल ने गर्दन हिलाते उसकी तायीद की।
और ये तू गर्दन मत हिला, अपना समोसा ठोंस।
उन दोनों को चाटते Yahya ने अरसल की तरफ देखा जो उसे खासा उलझा हुआ लग रहा था। वो कम अज़ कम उसे उदास नहीं देख सकता था।
अरसल, वो लड़की कौन थी यार जो कल रेस्टोरेंट में आई थी?
Yahya को कल वाली लड़की याद आई तो उससे फ़ौरन टॉपिक बदल दिया।
यार वो रोशानी की दोस्त है, कह रही थी कुछ दिन पहले ही मुलाकात हुई उनकी। मुझे वो लड़की सही नहीं लगती। तुझे तो कोई भी लड़की सही नहीं लगती जानी, तू चुप करके समोसा ही खा ले।
अब के अरसल ने उसे लताड़ा तो बिलाल ने चुप रहने में ही आफियत जानी।
लो, चुड़ैल को याद किया और वो नाजिल हो गई।
शैजी के लुकमे पर उन सब ने गर्दन मोड़ी जहाँ रोशाने और नैना किसी बात पर हंसी उनकी तरफ आ रही थी।
ये नूडल्स बालों वाली यहाँ भी पहुँच गई।
Yahya ने उसके सुनहरे घुंघराले बालों पर टोंट मारते चिढ़कर कहा, तुम्हारी इस बड़ी नाक से बहुत प्यारे हैं मेरे नूडल्स जैसे बाल। नैना ने दांत कचकचाए।
आंखों का इलाज करवाओ मैडम नैना इकबाल।
वो तनसन बोला, आंखों के इलाज की ज़रूरत मुझे नहीं तुम्हें है मिस्टर परफेक्ट। जब से मिले हो पीछे ही पड़ गए हो, बात बात में नुक्स निकालते हो।
मैं पीछे पड़ गया हूँ तुम्हारे? Yahya मीर तुम्हारे पीछे पड़ा है। वाओ, क्या कहने हैं मैडम के। मैडम शक्ल अच्छी ना हो तो बात अच्छी कर लेनी चाहिए।
क्यों, तुम कौन सी तोप चीज़ हो? और बात तो ऐसे करते हो जैसे तुम्हारे वाली स्पेशल ऑर्डर पर तैयार होके तुम्हारे लिए फलक से रूह ज़मीन पर उतारी जाएगी। नैना के दो बतू जवाब पर Yahya में तनसन हंसिया। बाकी सब हैरत से उन दोनों को लड़ता देख रहे थे, जिनकी लड़ाई ऐसी थी जैसे कोई अवार्ड मिलने वाला हो।
वो जैसी भी होगी मगर तुम जैसी इंतहाई खुदसर और बदतमीज़ नहीं होगी, जिसे बात करने तक की तमीज़ नहीं है। जब भी देखता हूँ दिल करता है भेजा उड़ा दूँ तुम्हारा, इतनी जहर लगती हो मुझे तुम।
आखिर वो अपनी बेइज्जती पर चुप कैसे रहता? और तुम तो जैसे मुझे शहद की बोतल लगते हो। एक बात अपने खाली दिमाग में डाल लो Yahya मीर, मुझसे कोसों दूर रहो, वरना मेरी ज़ुबान के जौहर तो तुम देख चुके हो, हाथों के दिखाने से बाज नहीं आऊँगी। वो भी नैना इकबाल, अपने नाम की एक। Yahya ने जवाबन सजाया आईब्रो उचकाई और फिर हाथ बढ़ाकर अपनी वेस्ट से गन निकाली और सामने टेबल पर रख दी। उसके पास गन देखते उन सबको जैसे सांप सूंघ गया।
ओए, यूनी में गन क्यों उठा लाया गधे?
अरसल ने उसका बाजू दबोचा। डर था शिकायत प्रिंसिपल तक ना पहुंच जाए।
तुम्हारे हाथ चलाने से पहले मुझे सिर्फ एक ट्रिगर को दबाना पड़ेगा और तुम सीधी जहन्नुम की सैर को निकल जाओगी।
उसके लिए जन्नत कहना भी Yahya को नागवार गुजरा था। उन सबने हैरत से नैना की तरफ देखा, जैसे उसके जवाब का इंतज़ार कर रहे हों। मगर ये क्या, उनकी हैरत में इजाफा हुआ और वो सीने पर हाथ बांधे गहरी मुस्कुराहट से Yahya को देख रही थी और फिर अगले ही लम्हे उससे अपनी वेस्ट से छुपी हुई गन निकाल कर सामने टेबल पर रख दी। और अब यहाँ बाकी सब समेत चौंकने की बारी Yahya मीर की भी थी। उन्हें ऐसे रद्द अमल की तवक्को हरगिज़ नहीं थी। तुम वार्निंग देकर मारोगे और मैं तुम्हें उसकी भी मोहलत नहीं दूंगी Yahya मीर, सो बी केयरफुल। वो कुर्सी धकेलते उठ खड़ी हुई। Yahya भी गन उठाए उठ खड़ा हुआ। ये तो मालूम हो ही जाएगा किसमें कितनी हिम्मत है। बैग कंधे पर लटकाए वो दोनों मुख्तलिफ अतराफ़ में चल दिए थे। मैं हैरत में हूँ, इस मॉडर्न सदी में भी लोग अभी तक ऐसे घरों में रहते हैं। natasha घूम फिर कर उस छोटे से घर को देखती बोल रही थी।
हैरत बजा है, ये इस्लामाबाद या लाहौर का कोई फाइव स्टार रेस्टोरेंट नहीं है जिसमें तुम्हें हर आसाइश मिलती। मिशन पर आई हो, कंप्लीट करो और निकलो।
तुम जब पैदा हुए तो आंटी ने क्या तुम्हें मिर्चें खिलाई थी? कुछ ज़्यादा ही तीखा बोलते हो।
मैं बंदा देखकर उससे बात करता हूँ।
मगर मैं बंदी हूँ और वो भी तुम्हारी होने वाली।
खबरदार जो इसके आगे एक लफ्ज़ भी निकाला, अपने मुंह से तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
murslin कदम उठाए उसकी तरफ बढ़ता गुस्से से बोला, ओके कुछ नहीं बोल रही। वो खामोशी से कदम पीछे ले गई जो कि हैरान कुन था।
खाना बनाना आता है तुम्हें?
शाम होने को थी, उसका भूख से बुरा हाल था। नहीं, मुझे खाना बनाना नहीं आता।
तो सीख कर आना था ना।
भूख की वजह से उसे मज़ीद गुस्सा आया। जब तुम्हारे यहाँ असल वाली शादी करके आऊँगी तब खाना बनाना सीख कर आऊँगी। अभी के लिए इस नकली शादी में होते मुझे कुछ बनाना नहीं आता।
हाँ, मेरा दिमाग खाना आता है बस।
वो एकदम से चिढ़ गया। तुम्हारे पास दिमाग भी है, मुझे आज मालूम हुआ। एक्टिंग करती वो दुपट्टा गले में डाले घर से बाहर निकली।
टर्टर करवा लो मेंढकी से बस।
मुंह ही मुंह में बड़बड़ाते वो भी उसके पीछे बाहर निकला। अब उनका रुख उस खातून के घर की तरफ था जिसके यहाँ पोते की पैदाइश पर एक छोटा सा फंक्शन रखा गया था। सारे गांव वाले मौजूद थे जिनमें वो दोनों भी शामिल थे।
शुक्र है यहाँ तो खाने को मिलेगा।
murslin ने बेचारगी से कहा, भुक्कड़ ना हो तो।
बंदा भुक्कड़ हो मगर तुम जैसा फोहड़ ना हो।
खूंखार नज़रों से उसे देखा। ऐसे नहीं देखो, अब इतनी भी प्यारी नहीं लग रही मैं। natasha ने उसे मज़ीद से किया और वो हो भी गया। उसका सुर्ख पड़ता चेहरा पल में नॉर्मल हुआ था। उसे कुछ अनहोनी का एहसास हुआ। murslin ने नज़रें घुमाकर देखा जहाँ कुछ लोग उसे और natasha को देख रहे थे। शायद वो उन पर नज़र रखे हुए थे। murslin ने natasha की तरफ देखा जो किसी कपल के साथ खड़ी गुफ्तगू फरमा रही थी।
Excuse me, one minute please.
माज़रत करते murslin चेहरे पर नकली मुस्कुराहट सजाए natasha को वहाँ से साइड पर लाया। ये क्या बदतमीज़ी है, मैं उनसे बात कर रही थी।
ये कोई बदतमीज़ी नहीं है बीवी।
murslin ने मुस्कुराते हुए कहा।
बीवी उसे झटका ही तो लगा था। क्या किसी ने सर में डंडा तो नहीं मार दिया? क्या बहकी बहकी बातें कर रहे हो? natasha उसका सर टटोले हैरत ज़दा सी हुई।
अरे नहीं बीवी, तुम भी ना कैसी कैसी वाहियात बातें मुंह से निकालती हो।
चेहरे पर मुस्कुराहट हनूज़ कायम थी, मगर वो दांत कचकचा कर कहता उसे इशारा देने की कोशिश कर रहा था। natasha तिरछी नज़र इर्द गिर्द डाले माशरा समझती पुरसुकून हुई। लोग हम पर नज़र रखे हुए हैं।
शुक्र है तुम्हारे दिमाग की भी बत्ती जल गई, वरना मुझे लगा आज तो फ्यूज़ उड़ जाएंगे। ये मिशन बहुत इंपॉर्टेंट है और जहाँ तक मेरा शक जा रहा है ये लोग हमें कपल से नहीं समझ रहे, इसलिए हम पर नज़र रखे हुए हैं।
तो मतलब अब रियल एक्टिंग स्टार्ट करनी होगी? natasha धूप धूप बोली।
बिल्कुल बीवी, हमें ऐसा करना ही होगा वरना ये मिशन हाथ से जाएगा, जान भी गंवा बैठेंगे।
उसकी आंखों में देखते मुस्कुरा कर कहते murslin ने सर इस बात में हिलाया। तुम्हारी बीवी तुम पर आँच भी नहीं आने देगी, बेफिक्र रहो। natasha मुस्कुराई।
इतनी ओवर एक्टिंग करने को भी नहीं कहा मैंने।
murslin भी मुस्कुराया। Yahya थका हारा सा विला में दाखिल हुआ तो सामने अपने तमाम बड़ों को मौजूद देख उसका चेहरा खिल उठा, मगर उसकी मुस्कुराहट अगले ही लम्हे थम भी गई।
हाँ तो भाई साहब, आपकी आवारा गर्दियाँ आखिर ख़त्म हो ही गईं।
हमसा उसे देखते वहीं से कड़क लहजे में बोला।
क्या डैड, सारे मूड का बेड़ा गर्क कर दिया।
उससे मुंह बनाते कहा।
मुझे तुम ये बताओ, सुबह के निकले अभी वापस क्यों आए हो? तो आप क्या चाहते हैं, रात भी बाहर गुजारा था?
उसके उल्टे जवाब पर हमसा की तेवरी चढ़ी।
लेट वापस क्यों आए हो, सिर्फ इतना बताओ।
उसका लहजा हनूज़ सख्त था।
मैं अरसल के साथ था। अरसल से मेरी कुछ देर पहले बात हुई, उससे कहा तुम उसके साथ नहीं थे।
Yahya बालों में हाथ फेरता रुख मोड़ चुका।
गन यहाँ रखो Yahya.
Aryan मुद्दे पर आया। Yahya को मानो पतंगे लगे थे।
वो मेरी पर्सनल गन है बड़े पापा, मेरे पास ही रहने दे प्लीज़।
उससे मिन्नत की। उसे अब समझ आया आते साथ ही उसकी क्लास क्यों लग रही थी।
Yahya, गन यहाँ रखो।
हमसा की बारोब आवाज़ पर नाचारा उसे गन टेबल पर रखनी पड़ी।
अभी तुम इतने बड़े नहीं हुए कि गन रखने की इजाज़त दी जाए तुम्हें, मगर मैंने सिर्फ सेफ्टी के लिए रखी है।
Yahya ने वजह बताई।
नो मोर आर्गूमेंट्स Yahya.
हमसा की आवाज़ पर बेसुध उसे चुप होना पड़ा, मगर गुस्सा हद से सवा था। तभी उसके हराफाती दिमाग की बत्ती जली। नज़र पास पड़े सारा के बैग पर गई जो दिन में वो शॉपिंग के लिए लेकर गई थी। उसे टटोला, मतलब की चीज़ निकाले बाहर गया, काम ख़त्म किया, वापस अंदर आया। शक्ल ऐसे बनाई हुई थी जैसे अभी रो देगा। Aryan, हमजा और बाकी सब उसे देखकर परेशान से हुए। Aryan, हमजा और बाकी सब उसे देखकर परेशान से हुए।
क्या हुआ Yahya, अचानक से शक्ल क्यों उतर गई तुम्हारी?
हमजा ने उसे पुकारा। उस पुकार पर वो सब भी किचन से उस तरफ आई। सारा उसकी उतरी शक्ल देख उसके पास आई। क्या हुआ मेरे शहजादे को? उससे इंतहाई प्यार से पूछा तो Yahya ने झूठ मूठ के गिने चुने दो आंसू बहाए।
अब रो क्यों रहे हो?
हमजा की तो जान बसती थी उसमें, फ़ौरन से उठता उससे करीब आया।
हमज़ा, तुम ख्वामहा बच्चे के पीछे पड़े रहते हो।
Aryan भी उससे टपटता पास आया।
हाँ, बच्चा भी पूरा घर आया नहीं और तुमने डांटना शुरू कर दिया।
फैसल ने भी उसकी हमायत की। आपने फिर Yahya को डांटा? सारा मज़ीद कुछ कहती, Yahya एकदम से रोता हमजा के गले लग गया।
I am sorry dad, मैं आपको बहुत तंग करता हूँ ना।
वहाँ सब अचानक Yahya के रिएक्शन पर परेशान हुए। Aryan को लगा वो कोई नाटक कर रहा है, मगर वो भी उसकी एक्टिंग नहीं पकड़ सका था। मगर दूसरी तरफ Yahya मीर अपना काम कर चुका था। आंसू पोंछकर उससे दूर होता उससे हमजा की तरफ देखा।
अच्छा, अब नहीं डांटूंगा, रोना बंद करो।
उसे अजीब लगा। Yahya इतना सेंसिटिव तो नहीं था, मगर फिर जाने दिया। अब वहाँ सब खाना खा रहे थे। Yahya वहाँ से उठा था। कहाँ जा रहे हो Yahya?
स्नो वाइट से मिलने जा रहा हूँ मामा।
मगर वो पढ़ रही है, उसे डिस्टर्ब मत करो Yahya, सारा ने जल्दी से कहा।
दुनिया की कोई भी ताकत Yahya मेरे को स्नो वाइट से मिलने से नहीं रोक सकती मदर इंडिया।
रोमाई अंदाज में कहता वो उन्हें हंसने पर मजबूर कर गया और खुद सीढ़ियाँ फलांगे उसके कमरे में जा पहुँचा। Yahya ने कमरे में कदम रखा। आज वो डेढ़ दिन बाद स्नो वाइट से मिलने वाला था। वो बहुत खुश था, मगर सामने का मंजर देख उसके पाँव वहीं थम गए थे। उसे लगा था वो उसे देखकर खुश होगी, मगर उसे फर्श पर बैठे ज़ारो कतार रोते देख Yahya का दिल मुट्ठी में आया था।
हे हे स्नो, क्या हुआ? इधर देखो, मुझे बताओ क्यों रो रही हो?
उससे करीब घुटनों के बल फर्श पर बैठते वो एकदम से अज़राबी कैफियत में बोला। उमाइमा उसकी मौजूदगी पर मज़ीद रो दी।
अब तो मुझे गुस्सा दिला रही हो स्नो वाइट। एक सेकंड में रोना बंद करो, वरना मेरी शक्ल देखने के लिए भी तरस जाओगी।
उसके सर्द मेहरी पर उमाइमा ने अपनी सूख भीगी आंखों पर से पलकों की बार उठाकर उसे देखा जो उसे ही घूर रहा था।
क्यों रो रही हो? किसी ने कुछ कहा है क्या?
अब ये उससे नरमी से पूछा, तुम मुझसे नाराज़ हो इसलिए? वो फिर रोने लगी।
अल्लाह अल्लाह।
Yahya का हाथ सर को पहुंचा।
किससे कहा मैं तुमसे नाराज़ हूँ?
क्योंकि तुम कल से मुझसे मिलने नहीं आए इसलिए। वो शिकवा को ना हुई।
क्योंकि तुम स्टडी में बिजी थी, मुझे लगा मैं तुम्हें डिस्टर्ब कर दूंगा, इसलिए नहीं आया। मैं तुमसे नाराज़ नहीं हूँ Yahya मीर, स्नो वाइट से नाराज़ हो ही नहीं सकता।
उसका गाल खींचते वो हल्का सा मुस्कुराया तो उमाइमा का बुझा चेहरा भी खिल उठा।
कैसी चल रही है पेपर्स की तैयारी?
कमरे का जायज़ा लेते पूछा गया। बहुत अच्छी, उमाइमा मुस्कुराई।
स्नो वाइट,
Yahya ने उसे देखते सरगोशी में पुकारा। उमाइमा का दिल ज़ोर से धड़का था। जी, वो बस इतना ही बोल पाई।
तुम्हें गालियाँ आती हैं?
Yahya के सवाल पर उमाइमा ने पूरी आंखें खोले उसे घूरा। ये कैसा सवाल है? वो खज्जल सी हुई।
आम सा सवाल है, तुम्हें गालियाँ आती हैं या नहीं?
नहीं, मुझे नहीं आती, उसे नारूठेपन से कहा।
चलो यहाँ बैठो, मैं तुम्हें कुछ गालियाँ सिखाता हूँ।
उसे अपने साथ बिठाई Yahya ने आम से अंदाज में कहा। उमाइमा को उसकी ज़हनी कैफियत पर शुबा हुआ था। क्या तुम पागल हो गए Yahya?
अभी तक तो नहीं हुआ स्नो वाइट, पर अगर उस दिन तुम्हारे साथ कुछ हो जाता तो यकीनन Yahya मीर पागल हो जाता।
उसके लहजे की शिद्दत पर उमाइमा ने बिना पलके झपकाए उसे देखा।
तुम्हें गालियाँ आनी चाहिए, साथ ही कराटे भी। तुम लड़की हो मगर इसका मतलब ये नहीं कि तुम हर वक्त बर्दाश्त करती रहो। मुकाबिल को मुंह तोड़ जवाब देना सीखो, वरना तुम्हारी ये खामोशी किसी दिन बड़ा नुकसान करवाएगी।
जब तक तुम साथ हो मेरे, मुझे कुछ नहीं हो सकता।
मैं सारी ज़िंदगी तुम्हारे साथ नहीं रहूँगा, अपने लिए खुद स्टैंड लेना सीखो स्नो।
Yahya ने थके से लहजे में कहा, क्यों, तुम कहाँ जा रहे हो? लहजे में डर था।
मैं कहीं नहीं जा रहा, तुम जाओगी, वो भी शादी करके, यहाँ से दूर, अपने शोहर।
इसके आगे अगर तुमने एक लफ्ज़ क्या एक हुर्फ भी अपने मुंह से निकाला तो तुम उमाइमा शाह की सूरत देखने को तरस जाओगे Yahya मीर। वो जुनूनी लहजे में कहती उसकी सुने बगैर कमरे से मुलहका स्टडी में जाकर बंद हुई।
मेरी दुआ है तुम इस हकीकत को जितनी जल्दी हो कबूल कर लो।
बंद दरवाजे पर नजर टिकाए वो बेतासुर लहजे में कहता वहाँ से उठाया। अल्लाह करे तुम वक्त रहते मेरी मोहब्बत को समझ जाओ Yahya, वरना मेरी ज़िंदगी दोज़ख से भी बदतर हो जाएगी। वो सिसक उठी। वो सब खाने से फारिग होकर अपने अपने कमरे में जा चुके थे। सारा किचन से होकर कमरे में आई थी। वहाँ हमजा मौजूद नहीं था। बेड पर रखी उसकी शर्ट उठाए ज़ारा ड्रेसिंग रूम की तरफ बढ़ती। उसकी नज़र शर्ट के सफ़ेद कॉलर पर लिपस्टिक के निशान पर गई। ज़ारा को लगा उससे कुछ गलत देख लिया है। उससे शर्ट उठोली। वो हमजा की ही शर्ट थी। उससे अपना आप आग में जलता महसूस हुआ था। आंखों के किनारे भीगने लगे। तभी वॉशरूम का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई, मगर वो अपनी जगह से हिली तक नहीं थी। हमजा बालों में हाथ फेरता उसकी पुश्त देख आईने के सामने आकर खड़ा हुआ।
ज़ारा, एक कप कॉफ़ी बना दोगी?
बाल बनाते कहा, मगर ज़ारा चूं की तू खड़ी थी। हमजा को वो ठीक नहीं लगी। उसकी तरफ मुड़ते हमजा ने उसका रुख अपनी तरफ मोड़ा। आंखों से आंसू मुतवातर बह रहे थे। चेहरा उतरा हुआ था। हमजा की जान हथेली पर आई थी।
ज़ारा, रो क्यों रही हो यार? क्या हुआ है, कुछ तो बोलो।
उसे यूं ही सर झुकाए रोता देख वो खासा परेशानी से बोला, ये ये क्या है हमजा? ज़ारा ने उसकी शर्ट सामने की। हमजा को ज़ारा से कई गुना ज़्यादा गहरा हैरत का झटका लगा। वो कुछ कहता, ज़ारा शर्ट उसके मुंह पर फेंके बाहर की तरफ लपकी, मगर वो बाहर निकलती हमजा उससे पहले दरवाज़ा बंद करते उसे दरवाजे के साथ पिन कर चुका था।
एक बार मेरी बात सुनो, मैं नहीं जानता ये निशान कहाँ से आया। तुम्हारी कसम।
बाहर में जाओ तुम हमजा, और झूठी कस्में उसकी जाकर खाओ जिसकी निशानियां तुम्हारी शर्ट पर रह गई हैं। दफ़ा हो जाओ मेरी नज़रों के सामने से, वरना मैं जाकर पापा मामा को सब बता दूंगी।
यार तुम अजीब बात कर रही हो, मैं कह रहा हूँ मुझे नहीं मालूम, तुम मेरा यकीन क्यों नहीं कर रही?
लहजा इल्तिजाइया हुआ था।
मुझे नहीं करना तुम्हारा यकीन। अगर तुम्हें मालूम नहीं तो किसे मालूम है ये निशान उड़कर तो नहीं लगाना तुम्हारी शर्ट पर किसी और लड़की के करीब?
मज़ीद मैं तुम्हारी कोई बकवास नहीं सुनूँगा सारा।
हमजा उससे भी ज़्यादा ऊँची आवाज़ में धाड़ा। सारा भीगी आंखों से उसका धुआं धुआं चेहरा देखते साइड से निकल गई। वह खामोश हो गई थी, मगर नाराज़गी में हमजा सर पकड़े खड़ा था। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। सारा दिन ऑफिस में गुजार कर वो घर आया था। फिर लिपस्टिक का निशान कैसे आ गया कॉलर पर? वो सोच सोच कर पागल हो रहा था। दूसरी तरफ उसकी जंगली बीवी नाराज़ होकर बैठी थी। उससे इधर उधर टहलते दिमाग लड़ाया और सोचने लगा। गुस्सा सारा दिन रिवाइंड किया। फिर एक जगह वो थोड़ा मशकूक हो सा हुआ। उससे फ़ौरन मोबाइल निकाला और एक मैसेज सेंड किया।
ये सब तुम्हारा किया धरा है ना?
दूसरी तरफ से यकीनन दो मिनट बाद जवाब मौसूल हुआ।
आप तो बहुत समझदार हैं, यकीनन मुझ पर गए हैं।
Yahya का रिप्लाई आया था साथ में हंसने वाले इमोजी से। हमजा का दिल चाह रहा था उसे उठाकर घर से बाहर फेंकवा दे।
अल्लाह आपको अपनी बीवी के गुस्से से अपनी पनाह में रखे। लव you dad.
एक और मैसेज आया जिसे पढ़ते हमजा ने भी जो दिल में आया लिखकर सेंड करते मोबाइल बेड पर पटक दिया। Yahya का हंस हंस कर बुरा हाल हो रहा था, मगर हमजा का रिप्लाई पढ़ते ही उसकी सारी हंसी उड़न छू हुई।
अल्लाह करे तुझे ऐसी बीवी मिले जो तुझे तिकनी का नाच नचाए बेटा। तुझे जली हुई रोटियां बना कर दे, तुझे आधी रात को टांग मारकर बेड से नीचे फेंक दे, तेरी ज़िंदगी जहन्नुम बना दे गधे।
साथ ही गुस्से वाले इमोजी से।
अल्लाह ऐसा हिटलर बाप किसी दुश्मन को भी ना दे।
मोबाइल साइड पर रखे वो बाकायदा कानों को हाथ लगाए बोला,
ये लो पढ़ो, तुम्हारी सोतन के मैसेज आए हैं।
मोबाइल काउच पर रखे हमजा ड्रेसिंग रूम से बाहर निकल गया। सारा ने हैरत के आलम में मोबाइल उठाया। पहली नज़र नाम पर गई जहाँ तूफ़ान की औलाद लिखा था। फिर मैसेजेस देखे और मैसेजेस पढ़ते उसका दिमाग भग से उड़ा। सारा रोना धोना ख़त्म हो गया और हमेशा की तरह उससे अपने बेटे की हरकत पर हंसी ही आई थी, मगर हमजा के साथ की बदतमीज़ी याद आने पर उससे अब बेचैनी महसूस होने लगी। उसे मनाने के गर्ज से उठी वो कमरे में आई जहाँ हमजा लाइट्स ऑफ किए बेड पर लेटा था। हमजा उससे डरते डरते पुकारा।
मैं कुछ सुनना नहीं चाहता ज़ारा, सो जाओ।
खफगी करे जवाब पर सारा को शर्मिंदगी हुई। वो कितना कुछ गलत बोल गई थी गुस्से में। हमजा सॉरी प्लीज़ मान जाए। उसका चेहरा हाथों के प्याले में भरे हुए इल्तिजाइया लहजे में बोली,
मेरी बात मानी थी तुमने जो मैं तुम्हारी बात मानूं?
सुर्ख नज़रें उसके चेहरे पर टिकाए सर्द महरी से कहा। रूह के आंसू एक बार फिर बहने लगे। उससे कब आदत थी हमजा की नाराज़गी की। उसे यूं रोता देख हमजा के दिल को कुछ हुआ था। सारी नाराज़गी भाड़ में झोंकते उसे अपने साथ लगा लिया।